Hello friends, welcome to my channel study for you. So guys, जैसा कि आज जो आपका SSC MTS का 14 जून के फर्स्ट शिफ्ट का एग्ज़ाम हो गया है दोस्तों, जिसका जो है मैं आपको बिल्कुल 100% एक्यूरेट आंसर के साथ जो है इस वीडियो में बताऊंगा। तो देख लेते हैं कि किस प्रकार के जो है आज आपके 14 जून के फर्स्ट शिफ्ट के एग्जाम में जो है प्रश्न पूछे गए हैं। उससे पहले एक बात और दोस्तों कि जिन्होंने भी अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो SSC MTS exam से रिलेटेड पल पल की अपडेट के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और बगल में ही आपका एक बेल आइकन यानी घंटे का निशान भी दिख रहा होगा, तो आप उसे भी जो है जरूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आपका पहला क्वेश्चन आया था कि रविन्द्रनाथ टैगोर ने किस वर्ष में शांति निकेतन स्कूल की स्थापना की थी? तो देखिए रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा 22 दिसंबर 1901 को जो है शांति निकेतन स्कूल की स्थापना जो है वो किया गया था। तो 1901 आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि गुरु बिपिन सिंह इनका जो संबंध है ये किस शास्त्रीय नृत्य से है? तो देखिए गुरु बिपिन सिंह का जो संबंध है ना ये आपका मणिपुरी नृत्य से है और मणिपुरी नृत्य ये जो आपका मणिपुर राज्य का जो है एक शास्त्रीय नृत्य है, तो मणिपुरी नृत्य आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि मणिपुरी नृत्य को जो है ये आपका जागोई नृत्य के नाम से भी जो है इसे जाना जाता है, तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा मणिपुरी नृत्य के प्रमुख कलाकारों की अगर मैं बात कर लूँ तो देखिए गुरु बिपिन सिंह, नल कुमार सिंह, झावेरी बहनें जिसमें आपका दर्शना, नैना, सुवर्णा और रंजना आ जाती है, ये सभी जो आपके मणिपुरी नृत्य से संबंधित है। इसके अलावा सविता मेहता, कलावती देवी, चारू माथुर, सोनारिक सिंह, गोपाल सिंह, इन सभी का जो संबंध है ना ये आपके मणिपुरी नृत्य से है, तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि भगवान राम को कितने वर्ष का जो है वनवास जो है वो भोगना पड़ा था। तो देखिए सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं कि भगवान राम जी को जो है ये आपका वनवास जो है वो क्यों भोगना पड़ा था। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि जब प्रभु श्री राम का राज्यरोहण होने वाला था उस समय प्रभु श्री राम के पिता राजा दशरथ, जिनकी पत्नी कैकेयी थी, उनसे जब वो दो वरदान मांगी थी और वो दो वरदान कैकेयी के द्वारा कौन-कौन से मांगे गए थे, तो पहला जो वरदान था वो भरत का राज्याभिषेक के बारे में मांगा गया था, यानी भरत जो थे ये आपके कैकेयी के पुत्र थे और ये जो है आपका पहला वरदान मांगा गया था। और दूसरे वरदान में जो है फल स्वरूप जो है प्रभु श्री राम को 14 वर्ष का जो है वो वनवास जो है वो कैकेयी के द्वारा जो है वो मांगा गया। इसलिए प्रभु श्री राम को जो है अपने पिता का वचन निभाने के लिए जो है इन्हें 14 वर्ष का जो वनवास है वो भोगना पड़ा था। तो 14 वर्ष आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि टोक्यो ओलंपिक 2020 में भारत ने जो है कितने सिल्वर मेडल यानी रजत पदक जीते थे। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि टोक्यो ओलंपिक 2020 में भारत ने जो है टोटल 7 पदक जीते थे, जिसमें एक गोल्ड, दो सिल्वर और चार जो था वो ब्रॉन्ज मेडल शामिल था। तो आपका जो है सिल्वर मेडल के बारे में पूछा गया था, तो दो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि टोक्यो ओलंपिक 2020 में भारत जो ये आपका अड़तालीसवें पायदान पे रहा था, तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा बात कर ले टोक्यो ओलंपिक 2020 में भारत के तरफ से किन किन ने पदक जीता था, तो देखिए मीराबाई चानू के द्वारा जो ये आपका सिल्वर मेडल जीता गया था, जो कि 49 किग्रा वेट लिफ्टिंग में जो है ये सिल्वर मेडल जीती थी। इसके अलावा लवलीना बोरगोहेन जो है ये ब्रॉन्ज मेडल जीती थी, जो कि वुमेन्स वेल्टरवेट बॉक्सिंग चैंपियनशिप में जो है ये ब्रॉन्ज मेडल जीती थी। पीवी सिंधु भी जो है ये आपका ब्रॉन्ज मेडल जीती थी, जो कि बैडमिंटन में जो है वो जीती थी। इसके अलावा रवि कुमार दहिया जो है मेंस फ्री स्टाइल 57 किग्रा में जो है ये आपके सिल्वर मेडल जीते थे। इसके अलावा भारतीय हॉकी टीम के द्वारा जो है वो आपका ब्रॉन्ज मेडल जीता गया था। और बजरंग पूनिया ने मेंस 65 किग्रा रेसलिंग में जो है ये ब्रॉन्ज मेडल जीते थे। इसके अलावा नीरज चोपड़ा जो है ये मेंस जैवलिन थ्रो में जो है ये भारत के तरफ से ये गोल्ड मेडल जीते थे। तो ये सारे फैक्ट जो आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता कि महिला एशिया कप 2022 ये जो है किस टीम ने जीता है। तो देखिए सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि 2022 का जो महिला एशिया कप है ना, ये फाइनल मैच भारत और श्रीलंका के मध्य खेला गया था, जिसमें भारत ने फाइनल मुकाबले में जो है श्रीलंका को आठ विकेट से जो वो हरा दिया था। तो इसका विजेता टीम पूछा गया था, तो भारत आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा उपविजेता की बात कर ले तो उपविजेता जो है ये आपका श्रीलंका देश रहा था। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि महिला एशिया कप 2022 का टूर्नामेंट जो था ना, ये आपका आठवां संस्करण था और इसका जो 2022 का जो आठवां संस्करण है वो भारत ने जीता था और भारत इसी के साथ जो है ये सात बार जो है इस ट्रॉफी को जीत चुका है। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा महिला एशिया कप 2022 ये जो है कहाँ पर हुआ था, तो ये आपका सिलहट बांग्लादेश में जो है ये आपका हुआ था। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा पुरुष एशिया कप की बात कर ले तो देखिए पुरुष एशिया कप 2022 का जो विजेता टीम है ना, ये आपका श्रीलंका देश रहा है और श्रीलंका जो ये आपका छठवां खिताब जो है वो जीत चुका है। इसके अलावा बात कर ले पुरुष एशिया कप 2022 ये जो है कहाँ पर आयोजित किया गया था, तो ये आपका यूएई यानी संयुक्त अरब अमीरात में जो है ये आपका खेला गया था। इसके अलावा मैन ऑफ the series जो रहे थे ये आपके श्रीलंका के वानिंदु हसरंगा रहे थे। सबसे ज़्यादा जो रन है ये पाकिस्तान के खिलाड़ी मोहम्मद रिजवान के द्वारा मारा गया था और सबसे ज़्यादा जो विकेट है ये भारत के भुवनेश्वर कुमार ने लिया था, जो कि पूरे टूर्नामेंट में जो वो ग्यारह विकेट लिए थे। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में किस राज्य का जो लिंगानुपात यानी सेक्स रेशियो जो है वो सबसे कम रहा था। तो देखिए सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं लिंगानुपात होता क्या है, क्योंकि एग्जाम में जो है लिंगानुपात यानी सेक्स रेशियो का जो है फार्मूला पूछा जाता है। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि लिंगानुपात जो है ये प्रति 1000 पुरुषों पर महिलाओं की जो संख्या है ना, इसे ही जो है वो आपका लिंगानुपात कहा जाता है। और 2011 की जनगणना के अनुसार भारत के हरियाणा राज्य में जो है सबसे कम लिंगानुपात रहा था। लिंगानुपात हरियाणा का कितना रहा था, तो ये आपका 1000 पुरुषों पर जो है वो आपके 877 महिलाएं थी, यानी हरियाणा का जो लिंगानुपात है वो 877 रहा था। तो हरियाणा आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा अगर ओवरऑल की बात कर ली, यानी किस केंद्र शासित प्रदेश या फिर राज्य का जो है लिंगानुपात सबसे कम रहा था, तो देखिए केंद्र शासित प्रदेश दमन दीव का जो लिंगानुपात है ना वो सबसे कम रहा था, जो कि 618 रहा था। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा किस राज्य का लिंगानुपात सबसे अधिक रहा था, तो देखिए ओवरऑल या फिर राज्य में सबसे अधिक जो लिंगानुपात है ये आपका केरल राज्य का रहा था। केरल का जो लिंगानुपात है ये आपका एक हज़ार चौरासी रहा था। इसके बाद दूसरे नंबर पे जो आपका पुडुचेरी रहा था। अगर पूछा जाए कि के, आ, किस केंद्र शासित प्रदेश का जो है लिंगानुपात सबसे अधिक रहा था, तो ये आपका पुडुचेरी का रहा था। पुडुचेरी का जो लिंगानुपात है वो आपका एक हज़ार अड़तीस रहा था। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा बात कर ले भारत का लिंगानुपात कितना रहा था, तो देखिए 2011 की जनगणना में भारत का जो लिंगानुपात है ना वो 943 रहा था। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि शेर शाह सूरी मार्ग ये जो है किन दो शहरों को जोड़ता है, तो देखिए ये जो आपका शेर शाह सूरी मार्ग है ना ये आपका दिल्ली और अमृतसर को जोड़ता है। तो दिल्ली और अमृतसर आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि शेर शाह सूरी मार्ग को जो है ये आपका राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या एक यानी नेशनल हाईवे नंबर एक के रूप में भी जो है इसे जाना जाता है। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत यानी डीपीएसपी का जो उल्लेख है ना ये भारतीय संविधान के किस भाग में किया गया है। तो देखिए राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों का जो उल्लेख है ना ये भारतीय संविधान के भाग चार और अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन तक जो वो किया गया है। तो भाग चार आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि अनुच्छेद इक्यावन ए ये जो है किससे संबंधित है, तो देखिए संविधान का अनुच्छेद इक्यावन ए जो है ये आपका मौलिक कर्तव्यों से संबंधित है। तो फंडामेंटल ड्यूटीज आपका करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा अगर भाग की बात कर ले तो देखिए भाग चार ए जो है ये आपका मौलिक कर्तव्यों से संबंधित है। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा बात कर ले मौलिक कर्तव्य को जो है ये किस देश के संविधान से लिया गया है, तो देखिए मौलिक कर्तव्य को जो है ये आपका सोवियत संघ यानी रूस देश के संविधान से जो है इसे लिया गया है। और वर्तमान में मौलिक कर्तव्यों की संख्या कितनी है, तो देखिए वर्तमान में जो आपके ग्यारह मौलिक कर्तव्य है। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के द्वारा जो है सरदार स्वर्ण सिंह समिति के सिफारिश पर हमारे संविधान में जो है वो आपके 10 मौलिक कर्तव्यों को जो है वो जोड़ा गया था। और ग्यारहवां जो मौलिक कर्तव्य है ना ये आपका छियासीवें संविधान संशोधन जो कि आपका 2002 में हुआ था, इसके माध्यम से जो है आपका ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य जो है वो जोड़ा गया था। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद जो है राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग यानी national commission for scheduled caste इससे जो है वो संबंधित है। तो देखिए भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद 338 है ना, ये राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग से संबंधित है। तो अनुच्छेद 338 आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि how much time is taken by the moon to complete one revolution around the earth, यानी चंद्रमा को पृथ्वी के चारों ओर एक चक्कर पूरा करने में जो है ये कितना समय लगता है। तो देखिए चंद्रमा को पृथ्वी के चारों ओर एक चक्कर पूरा करने में जो है ये आपका 27.3 दिन जो है वो समय लगता है। तो 27.3 आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता कि इंदौर घराना जिसे ख्यालों के गायन के लिए भी जो है वो जाना जाता है और इसकी जो स्थापना है ना ये किसके द्वारा किया गया था। तो देखिए इंदौर घराने की जो स्थापना है ना ये उस्ताद आमिर खान के द्वारा किया गया था। तो आमिर खान आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि चूना पत्थर यानी लाइम स्टोन जो है ये किस प्रकार का चट्टान है। तो देखिए चूना पत्थर की बात कर ले तो ये आपका सेडिमेंट्री रॉक यानी अवसादी चट्टान है। तो अवसादी चट्टान आपका करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि ये जो आपके चूना पत्थर होते हैं ना ये आपके कैल्शियम कार्बोनेट के बने होते हैं। एग्जाम में जो आपका चूना पत्थर का जो है केमिकल फार्मूला पूछा जाता है तो देखिए चूना पत्थर का जो केमिकल फार्मूला होता है ना वो आपका सी ए सी ओ थ्री होता है। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि which of the following is not a viviparous animal, यानी निम्नलिखित में से कौन सा जो है सजीव प्रजनक यानी जरायु जंतु जो है वो नहीं है। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि आपके जो है जरायु प्राणी जो है वो किस प्रकार के होते हैं। तो देखिए जो भी प्राणी या फिर जंतु सीधे जो बच्चे को जन्म देते हैं ना उन्हें जो है सजीव प्रजनक यानी जरायु जंतु जो है वो कहा जाता है। अगर एग्जाम्पल के तौर पे बात कर लें तो देखिए चूहे, खरगोश, बिल्लियाँ, dolphin, whales, humans, lion, tiger, elephant, dogs, ये सब जो आपके जरायु जंतु होते हैं। तो इनमें से आपका तीन तो ऑप्शन में दिया गया था, यानी आपके ऑप्शन में जो है एक गाय दिया गया था तो गाय जो है ये आपका जरायु जंतु है। इसके अलावा डॉग यानी कुत्ता दिया गया था तो ये भी आपका जरायु जंतु है। थर्ड आपका बिल्ली दिया गया था तो ये भी आपका जरायु जंतु है। लेकिन फोर्थ आपका जो ऑप्शन दिया गया था वो पक्षी दिया गया था। तो देखिए ये जो आपका पक्षी है ना ये आपका सीधे बच्चे को जन्म नहीं देता है, ये जो है पहले अंडा देता है। यानी ये जो आपका पक्षी है वो किस प्रकार का प्राणी है, तो ये आपका अंडज प्राणी है ना कि जरायु जंतु है। तो आपका पक्षी जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता कि अहोम साम्राज्य ये जो है कहाँ स्थित था। तो देखिए अहोम साम्राज्य की बात कर ले तो ये आपका असम के ब्रह्मपुत्र घाटी में 1228 में जो है इसे स्थापित जो है वो किया गया था, जो कि एक मध्ययुगीन साम्राज्य था। और इसकी जो स्थापना है वो छोलुंग सुखफा सॉरी सुकफा के द्वारा जो है 1228 में जो वो किया गया था। तो आपके ऑप्शन में जो है ब्रह्मपुत्र घाटी दिया गया था, तो ब्रह्मपुत्र घाटी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि M N is the symbol of which element, यानी पीरियोडिक टेबल में एम एन जो है ये किस तत्व का जो है वो प्रतीक होता है। तो देखिए आवर्त सारणी में एम एन जो है ये आपका मैंगनीज तत्व का जो है वो सिंबल होता है, तो मैंगनीज आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा बात कर ले मैंगनीज का जो है परमाणु क्रमांक यानी एटॉमिक नंबर कितना होता है, तो ये आपका 25 होता है। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता कि लोमस ऋषि गुफा ये जो है किस पर्वत श्रृंखला में मौजूद है। तो देखिए ये जो आपका लोमस ऋषि जो गुफा है ना ये आपका बराबर पहाड़ियों में स्थित है, तो बराबर पहाड़ियाँ आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा बात कर ले बराबर की जो पहाड़ियाँ हैं ये कहाँ पर है, तो देखिए बराबर की जो पहाड़ियाँ हैं ना ये भारत के बिहार राज्य में जहानाबाद जिले में है, तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि Nahid Siddiqui got life time achievement award 2018 in which dance, यानी नाहिद सिद्दीकी को 2018 में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया गया था, ये जो है किस नृत्य के लिए दिया गया था। तो देखिए नाहिद सिद्दीकी जो है ये कथक नृत्य के प्रतिपादक थी, तो कथक नृत्य आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता कि राधा स्वामी सत्संग की जो स्थापना है ये कब किया गया था। तो देखिए राधा स्वामी सत्संग की जो स्थापना है ना ये 1861 में आगरा में शिवदयाल साहब के द्वारा जो है वो किया गया था, तो 1861 आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता कि एक उम्मीदवार अधिकतम जो है कितने निर्वाचन क्षेत्रों से जो है वो लोकसभा का चुनाव लड़ सकता है। तो देखिए एक उम्मीदवार जो है अधिकतम दो सीट निर्वाचन क्षेत्रों से जो है वो लोकसभा का चुनाव लड़ सकता है, तो दो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता कि निम्न में से कौन सा मौसमी बेरोजगारी यानी सीजनल अनएम्प्लॉयमेंट बेरोजगारी है। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि मौसमी बेरोजगारी होता क्या है। तो देखिए बेरोजगारी का एक प्रकार जिसमें लोग वर्ष के जो है कुछ महीनों के दौरान जो है नौकरियां ढूंढने में जो वो सक्षम नहीं हो पाते हैं, इन्हें जो वो आपका सीजनल अनएम्प्लॉयमेंट कहा जाता है। और देखिए ये जो आपका सीजनल अनएम्प्लॉयमेंट यानी जो मौसमी बेरोजगारी होता है ना ये आपका कृषि क्षेत्र में जो वो पाया जाता है। तो आपके ऑप्शन में जो है किसान दिया गया था, तो किसान आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि किस गुप्त शासक को जो है उसके सिक्कों पर वीणा बजाते हुए जो वो दर्शाया गया है। तो देखिए समुद्रगुप्त को जो है सिक्कों पर वीणा बजाते जो है वो दर्शाया गया है, तो समुद्रगुप्त आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि 2003 में किस मणिपुरी नृत्यांगना को जो है संगीत नाटक अकादमी अवार्ड से जो है वो सम्मानित किया गया था। तो देखिए 2003 में कलावती देवी जो कि आपका मणिपुरी नृत्य से संबंधित है, और इन्हें 2003 में जो है संगीत नाटक अकादमी अवार्ड से सम्मानित किया गया था। तो कलावती देवी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका एक फ्रैंक का जो है एंटोनिम पूछा गया था। तो देखिए फ्रैंक का जो एंटोनिम होता है ना, ये आपका स्पष्टवादी होता है। और अगर इसके एंटोनिम की बात कर ले तो इवेसिव, जिसका मतलब जो है वो कपटपूर्ण होता है। तो फ्रैंक का एंटोनिम जो होगा वो आपका इवेसिव होगा। तो इवेसिव आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा जो है ये आपका इरिलेवेंट का जो है एंटोनिम पूछा गया था। तो देखिए इरिलेवेंट का जो एंटोनिम होता है ना वो आपका अप्रोप्राइएट होता है, सिग्निफिकेंट होता है, कॉन्सिक्वेंशियल होता है, सब्सटेंशियल होता है, essential, useful, important, valuable, meaningful, worthwhile, necessary, इसके अलावा पर्टिसिएंट, नीडेड, रिलेटेड, रेलिवेंट, ये सब जो आते हैं इरिलेवेंट के जो है आपके एंटोनिम होते हैं। तो इनमें से जो भी ऑप्शन में दिया गया होगा वो आपका करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा जो है गोल्डन का जो है वो सिनोनिम पूछा गया था। तो देखिए गोल्डन का जो सिनोनिम होगा ना वो आपका ब्राइट होगा, हैप्पी होगा, ब्रिलियंट होगा, जॉयफुल होगा। इसके अलावा glorious, joyous, rich, opportune, shining, precious, इसके अलावा ऑस्पिशियस, इसके अलावा प्रॉमिसिंग, ये सब जो आपके गोल्डन के जो वो आपके सिनोनिम हो जाएंगे। तो इनमें से जो भी ऑप्शन में दिया गया होगा वो आपका करेक्ट आंसर होगा। तो इतने क्वेश्चन जो है आज मुझे बच्चों के द्वारा मिले हैं जो कि 100% रियल और ऑथेंटिक है। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जो है लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और इसी तरह रियल एनालिसिस पाने के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक thank you, all the best.